मुझे भी हीरो बनना है या हीरोइन बनना है, ये ख्याल अक्सर उम्र के एक पड़ाव में या अब तो हर घर में छोटे बड़े बच्चों और युवाओं के मन में आता ही है। नाचना, गाना, एक्टिंग और किसी बड़े हीरो हीरोइन की नकल करके अपने घर वालों को एंटरटेन करना तक तो ठीक रहता है, पर मनोरंजन की दुनिया में कदम रखना और वहां पर लगातार बने रहना हर युवा वर्ग के लिए बड़ी चुनौती तब बन जाता है जब वही युवा माया नगरी के उस माया में प्रवेश करता है और वहां की असल सच्चाई से रूबरू होता है। माया नगरी का स्ट्रगल और अपने आप को उस माहौल में किसी भी हालत में बनाए रखने की जद्दोजहद में युवा मेंटली खुद को रोज लगातार टॉर्चर करते रहते हैं। एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में लगातार हो रही मौतें एक बड़ा डर पैदा कर रही हैं। वो युवा वर्ग जो इस इंडस्ट्री में आना चाहता है, उसके दिल में ये मौतें बड़ा डर पैदा कर रही हैं, जो उन युवाओं की Mental health और फिजिकल फिटनेस से जुड़ा हुआ है। कला जगत के कई ऐसे मशहूर किरदार हैं जो अब हमारे बीच नहीं रहे, लेकिन हमारे दिलों में उनकी यादें हमेशा जिंदा रहेंगी। ऐसे कलाकार जिनकी मौत एक अनसुलझी कहानी बनकर रह गई, जिनका राज आज तक कोई पता नहीं लगा सका। चाहे बात अभिनेत्री Divya bharti की करें या Sushant Singh Rajput की। Bollywood में कई ऐसी महान हस्तियां हुई हैं जिनकी लाइफ बहुत ही शानदार बीती, लेकिन उनकी मौत किस तरह हुई ये एक रहस्य बनकर रह गया। आज हम आपको ऐसे फिल्मी सितारों के बारे में बताएंगे जिनकी मौत आज भी एक रहस्य है। हम आपका रुख आज उन कलाकारों, सितारों की ओर करना चाहेंगे जो अब इस दुनिया में नहीं रहे। Sushant Singh Rajput, साल 2020, तारीख 14 जून। जैसे ही खबर आई कि Sushant Singh Rajput ने Suicide कर लिया है, कोई मानने को तैयार ही नहीं हुआ। क्या सुशांत की सच में मौत हो गई है? जब पता चला कि हाँ, यह बात सच है, तो आंखों के आगे अंधेरा छा गया। सुशांत का शव उनके ही अपार्टमेंट में पंखे से लटका मिला। यह जानकर फैंस का बुरा हाल हो गया। सुशांत की बहनें बिलख रही थीं और पिता बेजान से हो गए थे। लोगों का गुस्सा फूट पड़ा और उन्होंने सोशल मीडिया पर Bollywood को बायकॉट करने की मांग करनी शुरू कर दी। सुशांत की मौत के बाद मानो सबके पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई। किसी का भी दिल ये मानने को तैयार ही नहीं था कि सुशांत Suicide जैसा कदम उठा सकते हैं। वो इंसान जो हमेशा ही चांद तारों की बातें करता था, जिसने अपने सपनों की पूरी लिस्ट तैयार कर रखी थी, जो हर निराश आदमी को खुशी और जिंदा दिल से जीने की सीख देता था, वह भला ऐसा कदम कैसे उठा सकता था।
सुशांत की मौत के बाद ट्विटर पर उनकी कुछ तस्वीरें वायरल हुईं, जिन्होंने उनकी मौत पर कई सवाल खड़े कर दिए। फैंस ने कहा कि सुशांत ने Suicide नहीं किया है, बल्कि उनकी हत्या की गई है। फैंस ने Sushant Singh Rajput के लिए इंसाफ की मांग की और कहा कि एक्टर की रहस्यमय मौत की सीबीआई जांच की जाए। सुशांत की मौत को 2 साल से ज्यादा हो गए हैं, लेकिन आज भी उनकी मौत की गुत्थी नहीं सुलझी है। सिद्धार्थ शुक्ला, अभी लोग Sushant Singh Rajput के मौत के गम से उभरे भी नहीं थे कि 2 सितंबर 2021 को सिद्धार्थ शुक्ला की मौत ने सबका दिल दहला दिया। मिली जानकारी के अनुसार 1 सितंबर 2021 की रात जब सिद्धार्थ शुक्ला सोने गए थे, सिद्धार्थ शुक्ला की 2 सितंबर की सुबह साइलेंट हार्ट अटैक के कारण मौत हो गई। लेकिन फैंस मानने को तैयार ही नहीं थे। कई तरह के सवाल उठे, सिद्धार्थ शुक्ला की मौत कैसे हुई? कल तक तो सब ठीक था, फिर रात में ऐसा क्या हुआ था? सिद्धार्थ शुक्ला ने क्या खाया था? उनके पास मौत के वक्त कौन था? सिद्धार्थ शुक्ला तो चले गए, पर अपने पीछे सवालों की ऐसी गुत्थी छोड़ गए जो आज तक नहीं सुलझ पाई। अब भी सिद्धार्थ शुक्ला की मौत का रहस्य सुलझ नहीं पाया है। Divya bharti. Divya bharti की मौत Bollywood के लिए सबसे बड़ा सदमा थी। फिल्म इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा चौंका देने वाली मौत Divya bharti की ही मानी जाती है। महज 19 वर्ष की छोटी सी उम्र में उनकी मृत्यु हो गई थी। उस समय सबकी सांसें अटक गईं। जब 5 अप्रैल 1993 की रात को Divya bharti की अपने घर पर 5वें फ्लोर की बालकनी से गिरकर मौत होने की खबर सामने आई थी। Divya bharti 5वीं मंजिल से कैसे गिरी? क्या उन्होंने नशा किया हुआ था या फिर किसी ने जानबूझकर उन्हें धक्का देकर गिरा दिया था? इसके बारे में कुछ भी पता नहीं चला और उनकी मौत एक रहस्य बनकर रह गई। Nafisaa joseph, साल 1997 में मिस इंडिया यूनिवर्स का खिताब अपने नाम करने वाली Bollywood अभिनेत्री Nafisaa joseph 2004 में मात्र 25 साल की उम्र में फांसी के फंदे पर झूल गईं। उन्होंने Bollywood फिल्म ताल में भी काम किया था। Nafisaa joseph ने भी खुदकुशी की थी। उन्होंने अपनी जान क्यों दी, इसका रहस्य अभी भी बरकरार है। नफीसा की पहचान एक मॉडल के साथ साथ MTV की होस्ट की भी थी। 30 जुलाई 2004 को उन्होंने पंखे से लटक कर जान दे दी थी। नफीसा के माता पिता ने खुदकुशी की वजह उनकी शादी टूटना बताया था, लेकिन हकीकत क्या है इस बारे में कोई नहीं जानता। Silk smita, शायद ही ऐसा कोई हो जो दक्षिण भारतीय सिनेमा की पूर्व अभिनेत्री Silk smita को नहीं जानता। Silk smita 1993 में चेन्नई में स्थित अपने घर में मृत पाई गई थी। उनकी मौत भी वक्त के साथ एक रहस्य बनकर ही रह गई। Silk smita अपने जमाने में बोल्ड अभिनेत्री के तौर पर जानी जाती थी। सिल्क उर्फ विजय लक्ष्मी को विवादित एक्ट्रेस में भी गिना जाता था। उन्होंने अपनी जिंदगी में कई उतार चढ़ाव देखे।
माना जाता है कि अकेलेपन की वजह से वो शराब और नशे की गिरफ्त में आ गई थी। सूत्रों के मुताबिक उन्होंने भी पंखे से लटक कर खुदकुशी की थी। उन्होंने नशे की लत के कारण अपनी जिंदगी खत्म की थी या किसी और वजह से, यह एक रहस्य है। इसके बारे में आज तक कोई भी नहीं जान पाया है। गुरुदत्त अपने अभिनय और निर्देशन दोनों के लिए गुरुदत्त का नाम बहुत ही खास था, लेकिन निजी जिंदगी में पत्नी गीता दत्त से उनका रिश्ता बिल्कुल बिखर चुका था और अक्सर झगड़ा होता था। 9 अक्टूबर 1964 को ऐसे ही एक झगड़े के बाद उनके दोस्त अबरार अलवी मिलने पहुंचे तो गुरुदत्त शराब पी रहे थे। अगले दिन अबरार अलवी आए तो उन्होंने देखा कि गुरुदत्त की मेज पर एक गिलास रखी हुई थी जिसमें एक गुलाबी रंग का तरल पदार्थ बचा हुआ था और गुरुदत्त की मौत हो चुकी थी। सिर्फ Bollywood ही नहीं बल्कि Tollywood, Marathi industry, south industry में भी और भी कई ऐसे मशहूर चेहरे और नाम हैं जो लगातार चर्चा में बने रहे हैं, चाहे वो टीवी एक्ट्रेस तुनिशा शर्मा हो या हास्य कलाकार सतीश कौशिक। राजू श्रीवास्तव की 58 वर्ष की आयु में असमय मृत्यु या फिर मलयालम इंडस्ट्री की 42 वर्षीय सुबी सुरेश का निधन। यहां तक कि इस दंश से भोजपुरी इंडस्ट्री भी अछूता नहीं रहा। भोजपुरी एक्ट्रेस आकांक्षा दुबे की अचानक मौत के मामले में भी नया मोड़ देखने को मिला। एक्ट्रेस की मौत की वजह मेंटल टॉर्चर से संबंधित है। बताया जा रहा था कि भोजपुरी सिंगर समर सिंह लंबे समय से आकांक्षा को प्रताड़ित कर रहा था और अंत में एक्ट्रेस ने खुदकुशी का रास्ता चुना। एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में लगातार मौतें खुद में काफी रहस्यमयी बात हैं कि आखिरकार ऐसी क्या वजह है कि एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री अब कलाकारों के लिए लगातार काला सच बनती जा रही है। अब कला जगत काला जगत क्यों बनता जा रहा है? एक कलाकार को अपनी पहचान बनाए रखने के लिए किन किन परेशानियों से गुजरना पड़ता है, ये सारी बातें अब भी एक सवाल बनकर ही रह गई हैं। इसी के साथ इस खास पेशकश में बस इतना ही। देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए India Public Khabar. साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।